दोस्तो हमारी सीरी चल रही है Kenneth Henderson की बुक The Call of the Man Eater और उसकी स्टोरी चल रही है Jungle Days and Nights पिछले एपिसोड में देखा था कि किस तरह से कॉमेडी हो रही थी जब Kenneth Henderson अपने बेटे के दोस्त सौनी के साथ गए थे और वो एक बार इन्होंने आग देखके जंगल में बोला था Fire और उसने गोली चला दी थी उस तरफ वो तो किसमत अच्छी थी कि जो लोग आस पास सो रहे थे उन्हें गोली नहीं लगी थी और दूसरी बार जब ये जंगली सुर के शिकार पे गई थे और सौनी टाइम पर गोली नहीं चला पाया लेकिन गाड़ी के पीछे खड़े जौन बासिल ने एक गोली चलाई लेकिन गाड़ी में जटका लगने की वज़े से गोली थोड़ा पहले सौर के पहले लगी और इनके रेडियेटर के धकन को उसने उड़ा दिया उदर सौनी को लगा कि उसने तो गोली चलाई भी नहीं और गोली चल भी गई और रेडियेटर को तोड़ दिया तो उसने इशारा किया कि गाड़ी रोको जल्दी से और गाड़ी के सामने से घूम के आया और बोलता है ये बंदुक खोल के देखी दोनों की दोनों गोलियां बंदुक में ही थी यानि ये इस बात सच है कि उसने गोली नहीं चलाई थी लेकिन उससे नहीं मालूम चला था कि जॉन बासिल ने गोली चलाई है जिसकी वज़े से रेडियेटर टूटा है और क्योंकि उसके पहले वो सही टाइम पर निशाना नहीं मार पाया था तिन लोगों ने उसे चिड़ाना शुरू कर दिया था तरह तरह के नाम रखके अब इसके बाद एक और फणी घटना हुई जिसके लिए कैनेथ एंडरसन बताते हैं अब ये जो फणी घटना हुई इसके लिए एंडरसन बोलते हैं कि ये बहुत बड़ी ट्रेजनी में कनवर्ट हो सकती थी हुआ ये था कि हम सुबह के टाइम पर जंगली सुवर के लिए बीट और्गनाईज कर रहे थे और ये जंगल था जाडियों का जंगल बनेर घटा में बैंगलोर के साउथ में ये जंगल था और दूरी थी करीब करीब 15 मील अब इस बीट के दोरान सौनी एक रवीन के सा गैब था और दोरों में कुछ discussion चल रहा था और सौनी ने जो उधार में लीव हुई थी shotgun उसका बट जोड से जमीन पर पटक दिया अब वो पटकने की वज़े से बंदू का अपने आप चल गई इसके हाँ से चुट गई और आर्थार स्टेनले का जो helmet था उसको टच करत हुई निकल गई शौक की वज़े से आर्थार स्टेनले बेहोश हो गया हमने उसे वापिस होश मिलाया और सौनी को बहुत डाटा कि किस तरह का वो idiot है सौनी जडवत होके रवीन के बेट पर ही खड़ा था इनकी तरफ देख रहा था कि आखिर उसने किया क्या है उसे नहीं पहले खड़ा था, अब सौनी बोलता है कि गोली कैसे चल सकती है मैंने केवल एक गोली एक barrel में डाली थी और मैं बहुत ही जंटली बट को जमीन में टैप कर रहा था उससे गोली चली नहीं सकती अब सौनी ने उसी तरीके से बट को दुबारा जमीन पर ठोकना शुरू कर दिया ये दिखाने के लिए कि देखो मैं तो ऐसा कर रहा था और ऐसा करने में बंदूग दुबारा चल गई फिर वो आर्थर के सिर के पास से निकली और फिर आर्थर बेहोश हो गया अब एंडर्सन के बेटे डोनाल ने तोड़ा ताना मारते हुँ बोला कि तुम तो कह रहे थे तुमने केवल एक गोली लोड करी है तो ये बंदूग दो बार कैसे चल गई सौनी बोला देखो मैं तुम्हें खोल के दिखाता हूँ और जैसे इसने खोल के देखा दोनों में गोलिया थी और दोनों ही चल चुकी थी अब सौनी की आँखे आश्चर चकिस सी दिख रही थी अब इस घटना के लावा एक घटना एंडर्सन और बताते हैं एक बार और अमेजिंग एक्सपिरियंस हुआ एक फोर्ड कार में जा रहे थे वही रुस्तम दूद वाला की कार थी ये घटना हुई कोले गल में जो की था कोयमबटूर डिस्ट्रिक में अब जो इनके रेडियेटर के पास वाला फैन था उसको जिस नट से टाइट किया था वो नट ढिला हो गया पंका थोड़ा आडा तेडा चलने लगा और उसने रेडियेटर में बना दिया एक छेद और रेडियेटर का सारा पानी गिर गया अब ये लोग जंगल के बीचों बीच थे और इनको लग रहा था अब ये कार कैसे लेके जाएंगे रेपेर के लिए कोलेगल तक अब रुस्तम को गुस्सा आया और जिस गुस्से को बोलता था ब्रेन वेव उसने पूरा बोनट निकाल दिया मेटल क्लैम्स लूज कर दिये हॉस पाइप निकाल दिया अब उसने जुगाल करते-करते हॉस पाइप से एक पाइप बना लिया अपने एक दोस्त को बोनट के पास बिठाया जो कि पकड़ के बैठा हुआ था पाइप और जिससे पानी जा रहा था रेडियेटर में इस तरीके से ये गाड़ी लेके आए कोलेगल में अब गाड़ी का इंजन गरम हो रहा था रेडियेटर का पानी गरम हो रहा था साथ में उस ट्यूब का भी पानी गरम हो रहा था जिसको पकड़ के इनका दोस्त बैठा था लग रहा था कि वो ट्यूब फट जाएगी अब हलकी से एयर निकालने के लिए विली ने अपनी पकड को थोड़ा लूज कर दिया ये बात वो भूल गया कि वाटर पंप काम कर रहा है अब ना सिर्व उससे गरम भाप निकली बलकि खौलता हुआ पानी भी और गिरा विली के सिर पे उसने उस पाइप को छोड़ दिया फिर से रेडियेटर खाली हो गया अब एंडर्सन और टीम विली के उपर बहुत जोड़ जोड़ से हस रहे थे लेकिन इनकी हसी तब बंद हो गई जब विली ने कहा खुद पकड़ना हो पकड़ लो अब मैं नहीं पकड़ूँगा अब ये लोग बारी बारी से उस ट्यूब को पकड़ रहे थे और उस तम गाड़ी चला रहा था अब ये लोग बीच-बीच में गाड़ी रोकते थे ताकि पानी ठंडा हो जाए जब भी कोई रिवर स्ट्रीम आती थी तो अपने सारे पेट्रोल गैलन्स जो इनों रखे होए थे वो भर लेते थे पानी से ऐसे करते करते ये लोग कोलेगन पहुँच गए ये कह रहा है मुझे घटना याद आ रही है एक जंडलमन की जो मेरे साथ गए थे और उन्होंने कहीं पढ़ लिया था कि कंडेंस मिल्क बहुती बढ़िया सोर्स है विटामिन्स का ये सारी जरूरते पूरी कर देता है उन्होंने कहा वो कोई दूसरा खाना लेके नहीं जाएंगे सिर्फ condensed milk लेके जाएंगे जिसमें कि उन्हें एक हफते तक गुजारा करना था अब उन्होंने जो भी food values पढ़ी थी उसके बारे में तो नहीं पता लेकिन पांचवे दिन उनकी हालत खराब होने लगी अब condensed milk constipation करता है उपर से पानी कम था क्योंकि गर्मी के दिन थे तीसरी बात इन्हों अपने protein और vitamins का जो चार्ट बनाया था उसमें नमक को भूल गए थे उस दिन शाम को वो अचानक से गिर गए बोले मेरी तबियत बहुत ज़्यादा खराब है अब उनको बुखार भी आगया था और पेट में मरोणे उठ रही थी अब वो कोशिश करने पर भी टॉलेट या फ्रेश होने नहीं जा पा रही थी अब अंडर्सन ने सोचा कि जो भी खाने पीने का सामान है इसी से कुछ इंतिजाम करते हैं अब गाड़ी के जो फूट पंप की जो पाइप था रबर का वो निकाला गया कार का जो हॉर्न था उसका जो बल्ब था उसमें गरम पानी भरा गया और इससे इनको इनेमा लगाया गया उसके बाद ग्रेट फोटी का इंजन ओयल भी इनके गले में डाला गया लेकिन काम हो गया और उनकी तबियत ठीक हो गई अब ये जो ट्रीटमेंट दिया था इसको एंडर्सन ने एक बार और ट्राई किया एक जगे थी जिसका नाम था गरहिटी ये थी सालेम डिस्टिक में अब एक अल्डर्ली परसन थे जिनका नाम था सेल वो इनके साथ गए थे हाथियों के फोटोग्राफ खिशने अचानक से उनको सन स्ट्रोक आ गया और वो नीचे गिर गए हम लोग पूरे दिन घनी धूप में थे और जैसे ही फोरेस्ट बंगलो पहुँचे उन्होंने शिकायत की कि उनको सिर में बहुत तेज दर्द हो रहा है और तबियत भी उनकी काफी खराब लग रही थी तब ही उनको हाई फीवर हो गया और उसके बाद उन्होंने लगातार उल्टिया करनी शुरू कर दी और फिर वो बेहोश हो गए अब कार के पंप नोजल से ट्रीटमेंट और स्पंज यानि की ठंडे पानी की पट्टियां रखने से उनकी तब ये ठीक हो गई और अगले दिन सुबह वो फिर से खड़े हो गए एक इंट्रेस्टिंग एक्सपिरियंस कैनेथ अंडरसन का हुआ था जब वो घने जंगल में गए थे अपने दोस्त बाइरा दा पुजारी के साथ अब जो कैनेथ अंडरसन का दोस्त था बाइरा दा पुजारी पुजारी एक जन जाती है वहाँ पर और बायरा उनको विशम परिस्थितियों में जंगल के अंदर मिला था लेकिन बाद में इनका दोस्त बन गया था कैनेथ हंडरसन की जो दूसरी बुक है जिसकी की सीरीज मैंने की हुई है दा नाइन मैन इटर्स और वन रोग उसकी प्ले लिस्ट मेरे चैनल पे है उसके अंदर बायरा की कहानी है तो ये बायरा के साथ एक बार जंगल में गए थे अपने साथ ना तो कुछ खाना लेके गए थे ना ही कोई राइफल लेके गए थे इनका प्लैन ये था कि साथ दिन जंगल में रहूँगा जंगल सर्वाइवल करूँगा और वही खाना खाऊंगा जो मेरा दोस्त बायरा जंगल से ही जुटा पाएगा और इन्होंने बायरा को भी बोल दिया था कि तुम भी आना तो अपनी वो भरमार बंदूक जो तुम हमेशा जंगल में लेके जाते हो लेकर मत आना और इस ट्रिप की सबसे खास बात ये थी कि इस ट्रिप पर 24 घंटे मैं हर वक्त भूका ही रहता था अगर मुझे कभी भी कोई भी खाने की चीज दे दी जाती थी तो मैं खाने के लिए तैयार था और मेरे दोस्त बायरा को अच्छी खासी मशक्कत करनी पढ़ रही थी मेरा पेट भरने के लिए और उसका अपना पेट भरने के लिए और जितना बायरा खाना खा रहा था मैं उसका तीन गुना खाना खाता था हम तरह तरह की बेरीज खाते थे और बहुत सारे पेडों की लताओं की जड़े बायरा खोद किलाता था और वो बड़ी स्वादिश लगती थी हमने मदुमक्की के छटे खाए, शहद खाया और कुछ छोटे केकड़े भी खाए जो की रहते थे चेनार नदी के किनारे हमने घोंगे भी चबाए, हमने बड़ी चीटिया भी खाई जो की टर्माइट हिल्स के अंदर रहती थी बायरा ने दो ओडंबस पकड़े, जो की एक छिपकली की स्पशीज होती है और शायद उसे इगवाना कहते हैं, वो बड़ी ही टेस्टी और बड़ी ही ताकत वाली थी लेकिन मैं अभी भी भूगा था, लेकिन एक घोड़े के बाल की तरह से बाल बारा लेके आया था और जिसका फंदा बनाके उसने पकड़ा एक जंगली मुर्गा और फिर उस जंगली मुर्गे का हमने बनाया मड रोस्ट ये बहुती आसान तरीके से बन जाता है, मिट्टी में, पत्तों में, लपेड के दवा के अगर कोई एडवेंचर लवर इसे बनाना चाहे इस रोस्ट को बनाने के दो तरीके हैं, बिना किसी बरतन की सहय तक अब जिस भी तरीके से आपको बनाना हो, आप उस मुर्गे के उपर के पंक निकाल दीजिए और अंदर की आते बगरा निकाल दीजिए फिर आप चाहें तो स्टिक रोस्ट करें, चाहें तो मड रोस्ट करें स्टिक रोस्ट में बर्ड के अंदर से वो स्टिक गुसेड दी जाती है उसके बाद दो वाई शेप की स्टिक्स लगा दी जाती है उसके उपर ये स्टिक लगाई जाती है और इसे आग के उपर गोल गोल गुमाया जाता है अब इसमें जो आग इस्तिमाल की जाती है उसमें अंगारे इस्तिमाल की जाते है उसमें पत्ते नहीं डाले जाते नहीं तो पत्ते तेज आग करेंगे और उपर का मुरगा जल जाएगा इस तरीके में मेनच ज़्यादा लगती है क्योंकि हर वक्त एक आदमी को उसे घुमाना पड़ता है और दूसरा आप कितना भी सावधान रहो जब वो रोस्ट हो जाता है कही न कहीं से जली जाता है और एकदम ड्राई होता है बाहर से जल जाता है और अंदर से कच्चा होता है हाँ इसका एडवांटेज ये है कि बिना किसी ज़्यादा तयारी के आप जंगल में ये सेट अप फॉरण बना सकते हैं अब जो मड रोस्ट किया जाता है उसमें भी उसी तरीके से पंक हटाई जाते हैं अंदर की आते बगेर हटाई जाती है फिर उसके उपर नदी के किनारे का कीचड लगा दिया जाता है करीब करीब एक इंच मोटा अब अंगारों की आग तयार की जाती है और वो मड बॉल उसमें प्लेस कर दी जाती है अब उपर से और अंगारे डाल दिया जाते हैं केवल छोटा सा हिस्सा उपर से दिखता है ताकि दिखता रहे कि मड की कंडिशन क्या है अब अंगारे तेज कर दिया जाते है और मड के उपर का हिस्सा जो खाली दिख रहा है उसमें देखा जा के उसका सूखा हुआ मड या कीचण हटा दियाता है इसमें अंदर का मीट पूरी तरह से पक जाता है और वो ड्राइ भी नहीं होता और जलता भी नहीं है लेकिन इस टेकनीक में मड का मिलना बहुत जरूरी है और इतना सारा मड मिल जाना बड़ी बात है अब अगर नदी के क ये तरीका बहुत अच्छा है अगर कोई खरगोश आप पका रहे है या मोरनी लेकिन अगर आप कोई हिरन या बड़ा जानवर पका रहे है तो ये प्रॉपर तरीके से मड उसमें रह नहीं पाता अब आपके साथ जो साथी जंगल में आये थे और जिनकी शर्ते होती है हम ह गलेरिया हो जाएगा ऐसे साथी एक न्यूसेंस होते हैं जंगल ट्रिपर और मेरा ये मानना है कि वो आपने आपको पल पल मारते हैं इस बात की कलपना में यहाँ पर बैक्टिरिया है यहाँ पर वाइरस है और यहाँ पर कीडे मकोडे हैं क्योंकि अगर आप शूटिंग पर हो तो आपको इस बात के लिए तयार रहना होगा कि आपको अचानक से कहीं पर भी मूव करना पड़ सकता है कहीं पर कुछ भी खाना पड़ सकता है और कहीं पर भी सोना पड़ सकता है अब अगर आप इतना सारा कैंड फूड कैरी करोगे क्योंकि आपके खाने की शर्ते बहुत ज़्यादा है या आप मॉस्किटो नेट कैरी करोगे पलंग कैरी करोगे तो बहुत सारे पोर्टरस लगेंगे जितने लोग उतने खाने वाले मूँ और उतना ही राशन मुझे याद है एक बार मैं हस्बेंड वाइफ और उनका एक बड़ा बच्चा साथ में लेके गया था कावेरी नदी के किनारे मशली पकडने मैं उनके साथ कार में गया था और उसके बाद जब राज चड़ गई तो मैंने अपना बहतरीन बेट तयार किया कावेरी नदी के किनारे अब नदी के किनारे जो ठंडी ठंडी हवा थी उससे लेटते ही मुझे नीद आ गई लेकिन मेरे क्लाइंट्स ने मुझे जगा दिया वो बोले क्या यहाँ पर किसी क्रोकोडाइल का खत्रा है या कोई जंगली जानवर आ सकता है इन्होंने का ऐसा कोई खत्रा नहीं है और यह दुबारा सो गए लेकिन कुछ ही मिनट बाद इनकी नीद खुल गई क्योंकि जितना शोर वो लोग कर रहे थे वो लोग डंडे गाड़ रहे थे क्योंकि नदी के किनारे उनको बैट लगाना था और उस पर लगानी थी मच्छरदानी अब सारा इंतिजाम करके एक सफेद रंग का परदा लगाया मच्छरदानी लगाई और तीनो उसके अंदर सोए लेकिन वो तब भी नहीं सोए उनका जो सबसे ओल्डर इंसान था यानि के हस्बेंड वो बार बार मच्छरदानी हटाता था उसमें से टॉर्च जलाके चारो तरफ देखता था वो टॉर्च की रोशनी मुझे परिशान करती थी तो मैंने अपनी पीट उनकी तरफ घुमाई और मैं फिर सो गया लेकिन अभी थोड़ा ही सोया था तब ही मुझे जोर की चीक सुनाई दी मैं जल्दी से भाग के गया देखने कि क्या हुआ है देखा तो उनका बैट उलट गया था और वो अपनी ही मच्छरदानी में तीनो के तीनो फस गये थे और वो लेड़ी चिला रही थी बिच्छू बिच्छू और वो टॉर्च दिखा रहे थे नदी की तरफ अब जब इन्होंने पूछा कि भाई हुआ क्या था तो लेड़ी बोली कि टॉर्च की रोशनी अब वहाँ बिच्छू था कि नहीं लेकिन अभी तो नहीं था अब इन्होंने कहा चलो बिच्छू नहीं है सो जाते हैं और सीरेसली आप लोग ट्राई करो सोने के लिए क्योंकि कुछ घंटे की नीन बहुत जरूरी है लेकिन नहीं उन्हें सोना नहीं था उन्होंने कहा क कि बाकी की बची रात हम अपनी कार में बैठ के गुजारेंगे। अब उन्होंने एक कमाल की चीज की, उन्हेंने अपनी मच्छरदानी कार के चारो तरफ लपेटी, कार के दरवाजे खोल दिये और कार के अंदर बैठ गए। अब एंडरसन को लगा कि चलो, मैं तो सो पाऊंगा, लेकिन नहीं, कार के अंदर से भी वो टॉर्च मार रहे थे, बार बार चारो तरफ और एंडरसन के ऊपर भी टॉर्च मार रहे थे, और थोड़ी देर में उन्होंने कार का हॉन बजाना शुडू कर दिया, एंडरसन चलाए, ये तुम लोग क्या कर रहे हो, तो वो बोले, आस पास से जंगली जानवरों की आवाजे आ रही थे, इसलिए हम हौन बजा रहे हैं, आप तो सो रहे थे, इसलिए आपको मालूम नहीं चला, अब एंडरसन को मालूम था, कि इतने हौन सुनने के बाद, ए ही खतरनाक है, हमें यहां से दूर चलना चाहिए, अब एंडरसन इतने परेशान हो चुके थे, कि चुप चाप उठे और कार में बैठ गए, वैसे एंडरसन का कहना है, कि जब भी मैं जंगल छोड़के शहर की तरफ जाता हूँ, तो मन में थोड़ा अफसोस होता है, लेकि परेशन को लग रहा था, चलो, खुश तो आराम करूंगा, तो दोस्तों, इस पार्ट में इतना ही, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजे, चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल दे बेस्ट, बंदे मात्रों!